कर्नाटक में अगले महीने चुनाव होने हैं। इसको लेकर बीजेपी, कांग्रेस समेत कई राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों में लगे हैं। इन दलों के प्रत्याशी लाखों करोड़ों के फंड से चुनाव लड़ रहे हैं। तो वहीं यादगिरी में एक ऐसा निर्दलीय उम्मीदवार है जो जनता से चंदा इकट्ठा कर चुनाव की तैयारियों में जुटा है। उसने चुनाव लड़ने के लिए दस हजार रुपए की डिपॉजिट मनी को एक एक रुपए के सिक्कों में जमा करना शुरू कर दिया। यादगिरी जिले में एक युवा निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव लड़ रहा है, जिसने 10 मई को होने वाले विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए अधिकारियों को दस हजार रुपए की डिपॉजिट मनी एक एक रुपए के सिक्कों के में जमा की। उसने यह रुपए कर्नाटक की जनता से ही इकट्ठे किए। इस वर्ष के चुनाव में प्रत्येक उम्मीदवार के लिए डिपॉजिट मनी दस हजार रुपये है। यादगिरी स्थित कार्यालय में मेज पर पड़े सिक्कों को गिनने में अधिकारियों को दो घंटे से ज्यादा समय लगे। यादगिरी विधानसभा क्षेत्र से नामांकन पत्र दाखिल करने वाले निर्दलीय प्रत्याशी यंकप्पा मंगलवार को अपने गले में बैनर लटकाकर तहसीलदार कार्यालय पहुंचे। निर्दलीय प्रत्याशी के पोस्टर में बारहवीं सदी के समाज सुधारक बसवेश्वर, कर्नाटक के संत कवि Kanakdas, Swami Vivekananda, doctor B R Ambedkar और संविधान की प्रस्तावना की फोटो लगी थी। तस्वीरों के नीचे कन्नड़ में लिखा एक संदेश, सिर्फ एक रुपया नहीं, अपना एक वोट दो, एक दिन तुम मुझे वोट दो, मैं तुम्हें गरीबी से मुक्ति दिलाऊंगा। प्रत्याशी ने कहा कि उसने पूरे निर्वाचन क्षेत्र में पैदल यात्रा की और वोटर्स से सिक्के इकट्ठा किए। प्रत्याशी यंकप्पा कलबुर्गी जिले के गुलबर्गा विश्वविद्यालय से कला स्नातक हैं। उनके पास कुल साठ हजार रुपए की संपत्ति है, जबकि उनके पिता देवेंद्रप्पा के पास एक एकड़ और सोलह गुंठा जमीन, यानी कि चालीस गुंठों का जो होता है एक एकड़ के बराबर। बता दें कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव एक ही चरण में होना है। राज्य में 224 सदस्यीय विधानसभा सीट के लिए 10 मई को मतदान होगा और 13 मई को मतगणना होनी है।